और पांच ही दिन Uttar Pradesh के सरकार की ओर से निर्धारित की गई समय सीमा है जिसके अंदर सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को स्वेटर बांटे जाने ताकि उन्हें सर्दी से बचाया जा सके। लेकिन जहां सर्दी लगातार बढ़ती जा रही है, स्वेटर वितरण की प्रक्रिया अभी तक शुरू नहीं हो पाई है।
UP के भविष्य पर लापरवाही भारी। ठिठुर रहे हैं बच्चे, अभी तक प्रक्रिया जारी। लेट लतीफी के लिए कौन जिम्मेदार? बच्चों को स्वेटर कब मिलेंगे सरकार? सर्दी फुल, स्वेटर गुल। क्या गर्मियों में बच्चों को मिलेंगे स्वेटर?
सवाल उठता है, क्या Uttar Pradesh का भविष्य जो बच्चे हैं उनके साथ खिलवाड़ नहीं हो रहा? एक तो सर्दी का सितम, ऊपर से नींद में सिस्टम है, बच्चे सर्दी से ठिठुर रहे हैं, लेकिन उन्हें स्वेटर कब बांटे जाएंगे? क्या पिछले साल की तरह गर्मियों में स्वेटर मिलेंगे? इन सवालों का जवाब किसी के पास नहीं है। दावा जरूर है कि तीस नवंबर तक बच्चों को स्वेटर उपलब्ध करा दिए जाएंगे, लेकिन सवाल यह खड़ा होता है कि कैसे जो काम पिछले पच्चीस दिनों में नहीं हुआ वो पांच दिन में कहां से कर लेंगे?
ठंडी में हम लोग को अभी स्वेटर नहीं मिला है।
स्वेटर नहीं मिला, ठंड लग रही है।
दो तीन जिलों को छोड़कर Uttar Pradesh के सभी जिलों से वर्क आर्डर हो चुके हैं।
सर लगती तो है, मगर क्या करें, पढ़ाई करनी है तो आना पड़ेगा।
जनरली नवंबर के बाद दिसंबर महीने में फुल स्वेटर पहनने लायक सर्दियां शुरू हो जाती हैं, इसलिए हम लोगों ने पूरे Uttar Pradesh में विभाग को एक डेडलाइन दी थी।
मतलब मंत्री जी को भी बढ़ती सर्दी का एहसास है। एहसास है कि हर बदलते दिन के साथ पारा नीचे लुढ़क रहा है, लेकिन फिर भी प्रदेश के प्राइमरी स्कूलों में पढ़ने वाले करीब डेढ़ करोड़ बच्चों को अब तक स्वेटर क्यों नहीं मिले, उसका जवाब उनके पास भी नहीं।
सिवाय इस बात के कि प्रक्रिया जारी है, या यूं कहें कि पूरी कवायद पर लापरवाही भारी है।
हम रोज समीक्षा कर रहे हैं, डे टू डे रिव्यू कर रहे हैं स्वेटर की कंडीशन की। अभी तक की जो स्थिति है, दो तीन जिलों को छोड़कर Uttar Pradesh के सभी जिलों से वर्क आर्डर हो चुके हैं। ये दो तीन जिले जो फंसे भी वो इस कारण फंसे कि बिड में जिनको मिला आपूर्ति का काम, बाद में वो कंपनियां पीछे हट गईं कि हम नहीं कर पाएंगे। तो अब उसकी एक वैधानिक प्रक्रिया है, बिना फिर से बिड किए दूसरे आदमी को सौंप नहीं सकते। इसके नाते दो तीन जिलों में ये विलंब हुआ है। बाकी अधिकांश जिलों में आपूर्ति का आर्डर हो चुका है। कई जिलों में तो स्वेटर बंटना शुरू भी हो गया है और माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं इस बारे में निर्देश दे चुके हैं पूरे प्रदेश के सभी बेसिक शिक्षा विभाग को कि तीस नवंबर तक स्वेटर की आपूर्ति कराई जाए। हम रोज़ इस प्रयास में लगे, अभी आज भी बैठक करने जा रहे हैं। हम इसको सुनिश्चित करने में लगे हैं कि सर्दियां शुरू होने से पहले बच्चों को स्वेटर मिल जाए।
सरकार ने पहले इकतीस अक्टूबर तक बच्चों को स्वेटर, जूते, मोजे उपलब्ध कराने के आदेश दिए थे, लेकिन फिर सुस्त रफ्तार से चल रही प्रक्रिया को देखते हुए डेडलाइन को बढ़ाकर तीस नवंबर कर दिया गया। अब दूसरी बार तय किए गए समय सीमा में महज पांच दिन बाकी हैं। बावजूद इसके स्वेटर वितरण की प्रक्रिया शुरू नहीं हो सकी है। दूसरे शब्दों में कहें तो लापरवाही की ठंड में ठिठुर रहा है Uttar Pradesh का भविष्य।
अभी जो तस्वीर है वो हर जगह इसी तरह की है। सरकार की तरफ से ये डेडलाइन दी गई है कि तीस नवंबर तक स्वेटर बांट दिए जाएंगे। इससे पहले यूपी सरकार ने कहा था कि अक्टूबर में ही स्वेटर जो है वितरण हो जाएगा, लेकिन हकीकत ये है कि अभी भी स्वेटर्स स्कूल में पहुंचे ही नहीं है। ये राजधानी Lucknow की तस्वीर है। महज अगर मुख्यमंत्री आवास से यहाँ की दूरी की बात हम करें तो महज एक किलोमीटर की ये दूरी है। ऐसे में यहाँ पर ही बच्चों को स्वेटर नहीं मिला है। हम एक बच्चे से बात करते हैं। बेटा, क्या नाम है आपका?
शिवानी।
शिवानी, आपको स्वेटर मिला है?
नहीं सर, अभी नहीं मिला है।
तो ठंड का मौसम है, ठंड नहीं लगती है सवेरे आना स्कूल में?
सर लगती तो है, मगर क्या करें, पढ़ाई करनी है तो आना पड़ेगा।
ये सिर्फ राजधानी Lucknow के जियामो प्राथमिक विद्यालय की ही तस्वीर नहीं है, राज्य के दूसरे जिलों का भी यही हाल है। सवाल उठता है कि जब एक बार डेडलाइन को आगे बढ़ाने के बाद भी अब तक प्रक्रिया शुरू नहीं हो सकी है, तो फिर अगले पांच दिनों में स्वेटर वितरण का काम कैसे मुमकिन होगा? इस पर प्रदेश के बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी के अपने तर्क हैं।
हम आपको पूरा विश्वास दिलाते हैं कि सर्दियां शुरू होने से पहले इस बार बच्चे स्वेटर पहन कर आएंगे। जो स्थिति पूरे प्रदेश की समीक्षा की है उस पर हमको भरोसा है।
देखिए, इस सरकार की कोई मंशा गरीबों के हित करने की नहीं है, जिसका सबसे बड़ा उदाहरण है कि अभी तक गरीबों को, गरीब बच्चों को स्वेटर तक नहीं गया। कायदन अब तो स्वेटर बढ़ जाना चाहिए था। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है, यह सरकार पांचाली सरकार है, तय ही नहीं हो पा रहा है कि इसके निर्णय कौन कर रहा है।
गौरतलब है कि बीते वर्ष स्वेटर वितरण की प्रक्रिया मार्च तक चलती रही थी। कई बच्चों को गर्मियां शुरू होने पर स्वेटर के दर्शन हुए थे। ऐसे में सवाल उठने लाजमी है, क्या इस साल बच्चों को समय से स्वेटर मिलेंगे? Bureau report, Zee Media.
अब देखिए स्वेटर वितरण की प्रक्रिया कहां तक पहुंची और अलग अलग जिलों में स्थिति है क्या आखिर। बाईस नवंबर तक Lucknow में तीस प्रतिशत बच्चों को ही अब तक स्वेटर मिले हैं। बाराबंकी में अब तक महज छह प्रतिशत बच्चों को ही स्वेटर मिले। बड़े चौंकाने वाले आंकड़े हैं ये। गोंडा में स्वेटर वितरण के लिए छह दशमलव सात पांच करोड़ रुपए आवंटित किए गए, लेकिन अब तक प्रक्रिया शुरू ही नहीं हो पाई है। पीलीभीत में अठारह सौ एक प्राथमिक विद्यालय हैं और अब तक महज छह स्कूलों में ही स्वेटर का वितरण हुआ। झांसी, लखीमपुर खीरी, रायबरेली, मऊ, बरेली, रायबरेली, कानपुर नगर में दस प्रतिशत बच्चों को स्वेटर मिले। गोंडा, बलरामपुर, प्रतापगढ़, जौनपुर में स्वेटर वितरण ना के बराबर हुआ है। तो सिद्धार्थनगर में बीस प्रतिशत से भी कम बच्चों को स्वेटर मिले हैं। सिद्धार्थनगर बेसिक शिक्षा मंत्री का गृह जनपद है। राजधानी Lucknow की तस्वीर आप देख चुके हैं। अब आपको शाहजहांपुर की तस्वीर दिखाते हैं। आप बेसिक शिक्षा विभाग के तहत आने वाले तीन हजार से ज्यादा स्कूल हैं जिनमें तीन लाख से ज्यादा बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन अधिकतर बच्चे सर्दी से ठिठुर रहे हैं क्योंकि अब तक उन्हें स्वेटर मिले ही नहीं।
की मुलाकात हुई? कहाँ हुई? हाँ, पहाड़ की चोटी पर हवा और सूरज की मुलाकात हुई।
शाहजहांपुर के प्राथमिक विद्यालय से आती इस आवाज के मायने किताबों में कुछ भी हो, लेकिन पहाड़ों से बहकर आ रही हवा से बढ़ रही ठंड में ठिठुरते इन बच्चों की तस्वीरें पूछती हैं अपने हाकिम और हुक्मरान से, जिले के अफसरान से, सर्दी बढ़ रही है, स्वेटर कब बटेंगे या ये बच्चे बिना स्वेटर के ही यूं ही ठिठुरेंगे।
तीसरी क्लास में पढ़ता हूँ, मुझे स्वेटर नहीं मिला, ठंड लग रही है।
स्वेटर नहीं मिला है, ठंड लगती है, सर्दी पड़ती है। मुझे स्वेटर नहीं इस बार मिला मिला।
ठंड पड़ रही है, इसके मारे हमको सूट नहीं मिला।
स्वेटर नहीं मिला? कौन से क्लास में पढ़ते हो?
थ्री में।
ठंड स्वेटर नहीं मिला, ठंड हो रही है।
इस पर स्वेटर नहीं मिला?
नहीं।
जूते मोजे मिले बेटा?
जी सर।
शाहजहांपुर में बेसिक शिक्षा विभाग के तीन हजार एक सौ नवासी प्राइमरी विद्यालय हैं, जिनमें करीब तीन लाख अट्ठावन हजार बच्चे पढ़ते हैं।
लेकिन इनमें से अधिकतर बच्चों के पास स्वेटर नहीं है। लेकिन ना इन बच्चों के माता पिता की आर्थिक स्थिति ऐसी है कि वो अपने बच्चों को स्वेटर दिला सकें, और शासन से लेकर प्रशासन तक तो पहले ही प्रक्रिया की दुहाई दे रहा है।
स्वेटर मिले नहीं पाया भाई, बच्चे बच्चा पढ़ रहे हैं। अब जब सर्दी निकल जाए तब स्वेटर मिले हैं। अब हम लोग गरीब लोग हैं, कहाँ से स्वेटर ले आए, कहाँ से का बनाए पाए। अब स्वेटर मिले नहीं रहे, मिलना का चाहिए, सर्दी निकल जाए तब स्वेटर मिले। अब तो पैसा नहीं जो बाहर बच्चन को भेज पावे या पढ़ावे लिखावे। अब गवर्नमेंट दे रही फिर भी नहीं मिल रहा कुछ।
ऐसा सर्दियाँ शुरू हो गई और बच्चों को स्वेटर मिलना चाहिए, लेकिन अभी तक मिले नहीं है। हम लोग गरीब आदमी कहाँ से ले सकते हैं, जैकेट जर्सी कहाँ से ले सकते हैं।
यह हालात तब हैं जबकि सरकार पहले ही तीस नवंबर तक सभी बच्चों को स्वेटर उपलब्ध कराने के निर्देश दे चुकी है, लेकिन इन तस्वीरों से लगता नहीं कि शाहजहांपुर में बेसिक शिक्षा विभाग को सरकार के निर्देशों की कोई फिक्र है। अब बेसिक शिक्षा विभाग का तर्क सुनिए। दावा है कि पैंतीस प्रतिशत बच्चों को स्वेटर उपलब्ध कराए जा चुके हैं। पंद्रह में से आठ ब्लॉक में स्वेटर का वितरण होना है, जो कि जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा।
तक हमारे जो है सात ब्लॉकों में जो है स्वेटर की आपूर्ति हो चुकी है और पर डे जो है हमारे पास लगभग चालीस हजार की दर से जो है आपूर्ति आ रही है। हम लोग प्रयास करेंगे कि इसको तीस नवंबर तक पूरा कर लेंगे। यदि बहुत ज़्यादा कहीं दिक्कत होगी तो वो एक सप्ताह और जा सकता है, लेकिन अभी हमारा लक्ष्य तीस तीस नवंबर तक वितरण का है।
हालांकि बेसिक शिक्षा विभाग के इन दावों के पीछे की एक सच्चाई ये भी है, तस्वीरों में जो बच्चे स्वेटर में दिखाई दे रहे हैं वो स्वेटर पिछले साल वितरित किए गए थे। जानकारी के मुताबिक शाहजहांपुर में ज्यादातर स्कूलों में अब तक स्वेटर पहुंचे ही नहीं है। ऐसे में तीस नवंबर से पहले बच्चों को स्वेटर मिलेंगे कैसे, बड़ा सवाल है। Bureau report, Zee Media.
कुछ ऐसी ही तस्वीर पश्चिमी UP के शामली जिले की है। यहां भी बच्चों को स्वेटर वितरण का इंतजार है। हालांकि प्रशासन तर्क कुछ और ही दे रहा है। दावा यह कि साठ फीसदी बच्चों को स्वेटर दिए जा चुके हैं। यह बात और है कि वितरण कब हुआ, किसे वितरित किए गए, इसका जवाब किसी के पास नहीं है।
तो देखते जाइए तस्वीरें और भी देखते जाइए कि ठिठुराती हुई ठंड में कितने बच्चों के पास स्वेटर है और कितने बच्चे बिना स्वेटर के ही स्कूल आने को मजबूर। तस्वीरें पश्चिमी UP के शामली की हैं। पारा हर बदलते दिन के साथ लुढ़क रहा है, हवाओं में शीत घुल रहा है, क्लास में बच्चे सर्दी से ठिठुर रहे हैं, लेकिन प्रशासन बच्चों को एक अदद स्वेटर मुहैया नहीं करा पाया।
फिफ्थ में जर्सी नहीं मिली, स्वेटर भी नहीं मिला।
पहले से यहीं पे पढ़ रहे थे, अभी इसी साल एडमिशन एडमिशन हुआ।
ये बीस साल में है।
जर्सी नहीं मिली आपको?
नहीं।
जिले से ज्यादातर स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे या तो पुराने स्वेटर या फिर बिना जर्सी के स्कूल पहुंच रहे हैं। इनमें ऐसे छात्र और छात्राओं की संख्या ज्यादा है जिनके माता पिता की आर्थिक स्थिति ऐसी बिल्कुल नहीं है कि वो अपने बच्चों के लिए बाजार से स्वेटर खरीद सकें। लेकिन इससे किसे क्या फर्क पड़ता है। जानकारी के मुताबिक शामली में बच्चों को स्वेटर उपलब्ध कराने के लिए प्रक्रिया बहुत पहले शुरू हो गई थी। शिक्षक भी मानते हैं कि बी आर सी में स्वेटर पहुंच चुके हैं, लेकिन इनका वितरण कब होगा अभी तक साफ नहीं।
उस पर जर्सी नहीं
भैया कुछ बच्चों की ड्रेस अभी आई कहाँ, लड़कों की तो ड्रेस आई नहीं।
आई नहीं?
नहीं, जर्सी अभी आई नहीं दफ्तर में से।
और जर्सियां दफ्तर में से नहीं आई? कितने आपको पता चला कि दफ्तर में आ गई?
वो बी आर सी पे थी सर।
हालांकि स्वेटर वितरण पर एक तर्क जिले के जिलाधिकारी अखिलेश कुमार का है, जिनके मुताबिक सभी सरकारी स्कूलों में साठ प्रतिशत स्वेटर या फिर यूं कहें कि जर्सियां बढ़ चुकी हैं। सभी छात्र और छात्राओं को स्वेटर उपलब्ध कराने की कोशिश जारी है।
जनपद में जो है करीब साठ परसेंट जो लक्ष्य है उसका साठ परसेंट जर्सी की आपूर्ति कर दी दी गई है और उसमें से बानवे परसेंट जो स्वेटर हैं उनका वितरण किया जा, जा चुका है। शेष चालीस परसेंट उसकी आपूर्ति और उसका वितरण भी हम लोग तीस नवंबर तक करा लेंगे।
अब सवाल उठता है, जब साठ फीसद बच्चों को स्वेटर जर्सी उपलब्ध कराए जा चुके हैं तो दिखाई क्यों नहीं देते? आखिर क्यों बच्चे बिना स्वेटर के स्कूल आ रहे हैं? या फिर यूं कहें कि असल कहानी कुछ और है। Bureau report, Zee Media.
सरकार ने पहले इकतीस अक्टूबर की डेडलाइन तय की थी, फिर उसे बढ़ाकर तीस नवंबर तक कर दिया, लेकिन प्रशासन है कि अभी भी गर्मी का एहसास भुला नहीं पाया है। देवरिया के स्कूलों में कोई दो लाख अट्ठासी हजार छात्र पढ़ते हैं। दिसंबर दस तक देने को है, लेकिन अब तक स्वेटर वितरण की प्रक्रिया जरा भी आगे नहीं बढ़ी है।
दिवाली बीत चुकी है और सर्दी का असर पूरे प्रदेश में शिद्दत से महसूस हो रहा है, लेकिन सिस्टम है कि अब भी गर्मी का असर भुला नहीं पाया था, वरना क्या बात है कि स्कूलों में अब तक बच्चों को स्वेटर दिए नहीं गए। सिस्टम की इस लापरवाही के चलते बच्चे ठंड से ठिठुरते हुए स्कूल में पढ़ने के लिए मजबूर हैं।
ठंडी में हम लोग को अभी स्वेटर नहीं मिला है।
ठंड लग रही है?
थोड़ा थोड़ा।
स्वेटर नहीं आया अभी आपको?
देवरिया जिले में प्राइमरी और जूनियर हाई स्कूल के छात्रों की तादाद करीब दो लाख अट्ठाईस हजार है। इन सभी को सरकार की ओर से स्वेटर दिया जाना है। दिसंबर दस्तक देने को है, लेकिन अब तक अधिकारों के सिर पर जू तक नहीं रेंगी। हालांकि बच्चों के मन में यह आस है जल्द ही इन्हें स्वेटर दिया जाएगा, लेकिन अगर सर्दी बीत गई तो क्या होगा, ये एक बड़ा सवाल है।
स्वेटर नहीं मिला है, हर साल मिलता है, इस साल ना मिलने के वजह से हम लोग को काफ़ी परेशानी हो रही है।
ठंड लग रही है आप लोगों को?
Yes sir.
बच्चे तो बच्चे हैं, भला वो क्या जाने सियासत और सिस्टम का सच। लेकिन एक प्रिंसिपल साहब हैं जिन्हें अभी भी सिस्टम के अंदाज पर भरोसा है। उनका कहना है कि अब तक तो स्वेटर बच्चों को मिल जाना चाहिए था, क्योंकि सर्दी भी अच्छी खासी पड़ने लगी है। लेकिन कोई बात नहीं, उम्मीद है जल्दी सरकार स्वेटर बंटवाएगी।
ठंड तो पड़ रही है, लेकिन स्वेटर अभी आया नहीं है, आते ही बच्चों को दे दिया जाएगा।
कब तक उम्मीद है स्वेटर आने की?
जल्दी ही उम्मीद है आने की।
दिसंबर आने को है, फिजाओं में सर्दी अच्छी तरह खुल चुकी है, फिर भी स्वेटर बच्चों को क्यों नहीं दिए गए? इस सवाल पर बेसिक शिक्षा अधिकारी का कहना है उनको सब पता है, इसीलिए लगातार कोशिश जारी है। मगर हैरानी है कि सिस्टम की यह कैसी कोशिश है, क्या सर्दी के बाद स्वेटर देने की तैयारी है? दावा है कि बुधवार तक इकतालीस हजार स्वेटर बांट दिए जाएंगे।
हाँ, मेरे संज्ञान में चीज़ें हैं, मैं इसमें लगातार प्रयासरत भी हूँ। बल्कि हमारे यहाँ तीन फर्में को तीन फर्मों को देना था जो अभी नियत सप्लाई नहीं दे पा रही हैं। डी एम साहब की तरफ से इनको एक नोटिस भी जारी की जा चुकी है। अब जब मेरी बात इस समय में हम लोग के पास वर्तमान में इकतालीस हज़ार करीब स्वेटर उपलब्ध हैं, जो कि परसों बुधवार तक हर हालत में पूरे बट जाएंगे। वर्तमान की स्थिति है कि बट, बाट, बटने का कार्यक्रम हमारा शुरू हो चुका है। लगभग दस हज़ार के करीब हम स्वेटर बांट चुके हैं।
बेसिक शिक्षा अधिकारी के ये दावे कितने सच्चे हैं, इसकी बानगी स्कूलों में देखी गई, जिसकी हकीकत पर महकमा सफाई की चादर डालकर लापरवाही को छुपाना चाहता है। आखिर समय रहते सारी तैयारियां क्यों नहीं की जाती? ऐन वक्त पर नोटिस का खेल ही क्या सिस्टम की नियति बन गई है? Bureau report, Zee media.
फिलहाल इतना ही, रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
ठंडी में हम लोग को अभी स्वेटर नहीं मिला है।
स्वेटर नहीं मिला, ठंड लग रही है।
दो तीन जिलों को छोड़कर Uttar pradesh के सभी जिलों से वर्क आर्डर हो चुके हैं।